nitish kumar विधानसभा में बोल रहे थे और बोलते बोलते nitish kumar को इतना गुस्सा आता है कि वो दो बार की महिला विधायक rekha paswan को कहते हैं, तुम कुछ जानती हो, महिला हो। और उसके बाद nitish kumar ये बताने लगते हैं कि उनकी सरकार ने क्या किया है। nitish kumar आए दिन विधानसभा में या विधान परिषद में भड़क जाते हैं, उनका गुस्सा एकदम से कंट्रोल में नहीं रहता है और बोलते बोलते nitish kumar इतना बोल जाते हैं कि वहां पर बैठे लोग एकदम से सन्न रह जाते हैं और वो भी अवाक रह जाते हैं कि आखिर मुख्यमंत्री जी अचानक इतना ज्यादा गुस्सा क्यों हो गए हैं। पिछले एक से डेढ़ सालों में nitish kumar को कई बार गुस्सा होते हुए हमने देखा है, चाहे अपने ही गठबंधन के पार्टी के स्पीकर को कुछ बोलना हो या फिर विपक्ष के किसी मंत्री पर, किसी महिला पर, किसी विधायक पर टिप्पणी करना हो या अचानक से किसी बात पर उनका गुस्सा आ जाना हो। और ये तमाम बातें nitish kumar एक से डेढ़ साल में बार-बार दोहरा रहे हैं। कल विधानसभा में nitish kumar ऐसे ही rekha paswan पर गुस्सा हो गए। rekha paswan आरजेडी की विधायक हैं, दो बार से विधायक हैं और गुस्सा होकर nitish kumar ने यह तक कह दिया कि महिला हो, तुम कुछ जानती हो। और इसके बाद बवाल होना तो तय था और बवाल यूं हुआ कि तेजस्वी यादव ने महज कुछ ही देर के बाद अपने Facebook पर पोस्ट कर दिया। तेजस्वी यादव लिखते हैं कि महिला हो, कुछ जानती हो, महिलाओं पर ओछी, गैर वांछित, असभ्य, अशिष्ट एवं निम्न स्तरीय टिप्पणियां करना माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar की आदत में शुमार हो चुका है। प्रदेश के लिए अत्यधिक गंभीर व चिंतनीय विषय है। सीएम ने कुछ दिन पूर्व आदिवासी वर्ग की बीजेपी की महिला MLA पर भी सुंदरता संबंधित भद्दी टिप्पणी की थी। आज अनुसूचित जाति की दो बार से महिला MLA rekha paswan जी पर टिप्पणी की। सृष्टि के सबसे बड़े ज्ञाता, ध्याता, व्याख्याता और रचयिता तो आदरणीय श्री नीतीश जी बन चुके हैं। इनको छोड़कर किसी को कुछ पता नहीं, किसी को कुछ आता जाता नहीं है। तेजस्वी यादव ने सीधा सीधा nitish kumar को ये बोला कि nitish kumar अभी अपने माइंड में नहीं है। अंग्रेजी में एक फ्रेज है आउट ऑफ माइंड होना। तेजस्वी यादव वही कहना चाह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि nitish kumar को ही सब पता है, nitish kumar ही अपने आप को समझते हैं कि सबसे बड़े ज्ञानी हम हैं और हमने एक बार नहीं लमसम पांच से सात बार ये देख चुका कि nitish kumar अपना आपा खो देते हैं, किसी को कुछ भी बोल देते हैं और जब भी वो अपने सरकार के कार्यकाल के बारे में विश्लेषण करते हैं तब वो बिल्कुल भूल जाते हैं कि वो किससे बात कर रहे हैं। कल इस बात पर बहस चल रही थी कि देखिए हम लोगों को बिहार विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए था, आप सरकार में शामिल हैं, फिर भी आप सरकार को प्रेशर नहीं बना पाए कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिल जाए। इसके अलावा कई मुद्दों पर बहस चल रही थी और फिर nitish kumar ये बताने लगते हैं कि उन्होंने बिहार के लिए क्या किया है।
2005 के पहले वाला उदाहरण nitish kumar का तकिया कलाम है। जब भी nitish kumar को कुछ भी नहीं सूझता है तब nitish kumar इसी बात का व्याख्या करने लगते हैं कि 2005 के पहले का बिहार कैसा था, आज का बिहार कैसा है और nitish kumar ने इस बिहार को बदलने के प्रकरण में अपना क्या-क्या दिया है। बाकी तेजस्वी यादव से लेकर विपक्ष वाले nitish kumar को खूब घेर रहे हैं। इधर nitish kumar कब किसको क्या बोल देंगे ये उनको खुद ही पता नहीं है। इस पर कोई अपडेट आएगा हम आपको इत्तला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।